भाई कोई भी बंदा नसे करे सस्ते तो इस लेवल के करे नहीं तो ना करे मतलब ये बंदा तो भाई लो कैसे हूँ तो यार वेलकम दी बैक बैक दी वेलकम और स्वागत आपका एक बिराण न्यू पपजी दो मोबाईल की इंप्ले वीडियो में जिसमें यार हद से जादा ही गलत सीन होते हैं ठीक है मतलब इसमें पूरा का पूरा सर्वर हाँ मेरे को मिला के सब नसे में खिल ले होते हैं पूरा सर्वर मतलब आप भी बोलोगे भाईया ये क्या चला है और ये क्यों चला है बाई कता ही जादा ही गलत सीन होते हैं और इस मैच में जो आखरी बंदा बचा होता है यार उसके साथ जो होता है न भाई यार किसी के साथ नहों वो बहुत ही गलत ह होता है और हमारे ये भाई सीधा पोचंकी की च्छत पे लेंड करते हैं और यार देखो मेरे पे सोड़ गन है बंदा काफी दूर है लेकिन धीट होने के कारण में दो-चार गोली पटका ताउ बंदा धैड पैड नौक और एक और उसी घर के अंदर है और हमारी ये भाई यहाँ ठीपी पी लेके एक एम के साथ बैठे पड़े होते हैं और रोड के जो उस पार बंदा है यार उसे कोई चैन ही नहीं है मतलब वो बंदा उधर से सोड़ गन पेल ला है तो हैर कैसे रसना करूँ उस पे करना ही पड़ेगा तो मैं पहुंच जाता हूँ इधर अब पहली ये बंदा तो सोड़ गन कते ही देड़ पैड़ पटकाता है उसके बाद जब मैं एक केम लेके चड़ता हूँ भाई भगने लगते है यार ऐसे कैसे काम चलेगा भाया और उतने में ये पीछे से बोर्ड भी आ जाता है और सामने बंदे भी भगरे होते मेरे और ये इनकी पूरी की पूरी सकॉर्ड खाली हो जाती है हरा और देखो पोचंकी में सिर्फ चारी बंदे है होते हैं मतलब मुझे नहीं पता क्यूं ऐसे सीण होते लेकिन पोचंकी कोई आने को राजी नहीं है आजकल मतलब पहले होता था यार एक टाइम था भूलते थे भइया प्लेन में भाई पोचंकी आओ तुम्हारी पेटी बनाएंगे लेकिन यार अब कोई भी नहीं देखने को मिलता मतलब रोजोक और मिल्ठा पावर में बंदे मिलेंगे भाई वहाँ पे 88 सकॉर्ड मिल जाएंगी और सेवर नी पूछो मत दबा दबा की बंदे आते लेकिन यार पोचंकी कोई आता ही नहीं तो क्या होता ही यहाँ पे मुझे बस 6 किल मिली है मैं एक गाड़ी पकड़ता हूँ जो की ये जो सामने गर्राज होता ही ये सस्ता सा यहाँ पे नहीं होती नहीं तो यार बंदे ठिल जाएंगे और खिल के नाम पे कद्दू कुछ नहीं मिलेगा तो मैं गाड़ी उड़ा देता हूं यहां से अब यहां पे सीन क्या होता है उपर से चौड में तो मैं गाड़ी कुदा देता हूं हाना दो बंदे नोक करता हो मैं होता हूँ फूरे जोवस में मैं बोलता हो यार सबकी पेटी आज ही बनेगी वैसे मैं ठिलने वाला होता हूँ यहां पे हाना यह लोग पेल सकते थे लेकिन हाँ बड़ी मुश्किल से बगगी पलठती नहीं और हम जिन्दा होते हैं तो दो बंदो को मैं नीचे नौक करता हूँ लेकिन उतने में ही उपर वाला बंदा कूदेने लगता है तो देखो भाई को मीट अप करना था लेकिन यार हम पूरे अपने फुल जोस में थे तो मुझे कद्दू कुछ नहीं देखता मैं गोली चलाता हूँ और जब तक मैं सोचता हूँ कि भाई ये तो कूद्राए गोली रोको तब तक यार बंदा ठिल जाता है तो हमारे भाई मीट अप करना चारे थे उसके लिए बहुत बहुत सौरी यार भाई जोस में यार बहुस खो बैठा मैं इसलिए पेटी बन गई हाना और आपको पता है यार मेरी क्या आदत है भाई या गोली चलनी चीए तब तक पेटी ना बने जब तक और इसी जल्द बाजी में भाई की भी पेटी बन जाती है क्यार वहाँ पे हम लोग आगे बढ़ते हैं जोर्ज की तरफ जा रहे हैं अभी क्योंकि भाई वहाँ पे चली है फलेर गन ठीक है प्लेन पाथ हजारो मीटर दूर था जोर्ज से मैं मजाग भी नहीं कर रहा हजारो मीटर जहां तक मुझे पता है मतलब पास नहीं था है यार क्योंकि फलेन पाथ अगर पास होता तो यार तुम्हारा भाई जोर्जी पहुंचा होता तो मैं भी पहुंच रहा हूँ यहां पर देखते हैं बंदे क्या सीन कर रहे हैं फलेर वगरा गिर चुकी है दूआ बुच चुका है लेकिन बंदे जिन्दा है और ये जो बे मतलब के अभी मैं रिसक वगरा ले रहा हूँ ना भाई इनी के चलते यार मेरी पेटी बननी है कभी न कभी मतलब गाड़ी फुल रफ्तार में चली है मैं धैड़ पैड कूद गया और इतना सारा डैमेज हुआ की पूछो मत लेकिन अभी जिन्दा है तो बाकियों को भी पेलेंगे अब जोर्ज में बंदे अभी भी बैठे पड़े और जहां तक मुझे पता यार इस बंदे को बोला गया था कि भाई तुम गाड़ी ले आओ हम जोर्ज में रुकेंगे इसलिए भाई की यार रस्ते में ही पेटी बन गई अब देखो गिल्ली सूट मिल गया मतलब यार ड्रॉप का माल भी जरूर होगा और यार मैं थोड़ा बात करना चाहूँगा पोचंकी के लूट की मतलब ठीक के मैंने पूरा नहीं लूटा लेकिन अभी तक मुझे सिर्फ सकारिल मिल रखी है ठीक है मतलब देखो यार सकारिल सही गने लेकिन M4 M4 यार आपको भी बताईए लेकिन कोई यार इसी से जुगाड भीड़ा के पेलते बंदों को अब इस बंदे को इतनी जल्दी होती है उस गिल्ली सूट वाले बंदे को रिवाइफ करने की कि ये अंदा भकते वे बकता है अंदा भकते वे जाता है ठीक है तो इसकी तो मैं रस्ते में पेटी बना देता हूँ तो हाँ यार देखो इन लोगों ने उस बंदे को अकेले बेजाता गाडी लेने और इने लग रहा होगा कि यह लोग बन जाएंगे लेकिन देखो हम है धीट भाई कहीं पे भी ओ बन्दे रस्त करके पेलेंगे तो सब के पूरी स्कॉर्ड की तीन बन्दे होते यहां पे तो तीनों की पेटी बन चुकी है और भाई को AWM मिल चुकी है तो यार दिक्कत होनी नीची है आगे जाके वैसे होगी दिक्कते हैं मैं आ गया हूँ एक और फ्लेर ड्रॉप पे रस्करने अना देखो भाई पे AWM है भाई पे गरोजा है भाई गिल्ली सूट भी है लेकिन भाई या चैन यहां मतलब किलकी लालच किलकी भूक अभी तक खतम नहीं हुई है तो मैं अपना मू और ग्रोजा लेके यहां पे पहुंचाता हूँ फलेर पे अब देखो आगे डिरॉप हुआ होता है मुझे लगता है यार कोई है वहाँ पे मैं अन्धी फायरिंग करता हूँ ठीक है लेकिन मुझे पक्का पता नहीं होता की भाई वहाँ पे बंदे है की नहीं और देखो आगे बंदा होता है की नहीं मुझे नहीं पता लेकिन पीछे घरों में बंदे आ जाते हैं अब इस बंदे को मैं सालों पहले नो कर देता लेकिन यार ये जो सर्ये की रेलिंग होती है न ये जो सर्ये के फटे लगे होते ये दर्वाजे में यार इससे बच जाता है बंदा थोड़ी देर के लिए आओ मिलके देखे की यहां पे क्या हुआ मैंने सकोब खोला सर पे रखा गोली चलाई खून आया ठीक है खून भी निकला लेकिन यार क्योंकि मेरे ख्याल से उसने गोली पहले चलाई थी तो मैं नौक हो गया और जो मैंने गोली चलाई उससे कदू कुछ फरक नी पड़ेगा ठीक है सर पे चलाओ पेट पे चलाओ नाभी पे चलाओ टांग पे चलाओ कोई मतलब नहीं उसका ठीक है चलो ठीक है यार मतलब आप डेमेज नहीं दे रहो पब जी यार मेरी गोली तो वापिस कर दो गोली कब हुई है लेकिन डेमेज नहीं हो है भाई बहुती बढ़िया भाई कोई भी बंदा ना से करे सस्ते तो इस लेवल के करे नहीं तो ना करे मतलब ये बंदा क्या करता है पहले सिंगल में पेल देता है अपनी M साथ छेदो को ठीक है उसके बाद भाई सिंगल गूलियां चलाते हैं फिर भाई दुबारा दबाते लेकिन यार M762 में होता है बरस्ट मोड ठीक है मतलब वो होता है न दो दो गोली निकलती है तो भाई कते बरस्ट मोड में गोलियां पेलते और देखो मैं भी इतना धीट मैंने ये नी की भाई मैं जाके रिलोट कर दू अपनी ग्रोजा को नहीं भाई AWM से ही पेलना है चलो गलती से बजगया मैं यहां पे भाई गन रिलोट पे चल गी उस बंदे की नी तो यार मेरी पेटी मिलती यहां पे क्यार एक और बंदा होता है हां और हमारे ये भाई भी कताई 16 वर्सी सकॉर्ड खेल के इधर पे आते हैं या इसकी टीम पीछे होगी जिसे मैं जाई रहा हूं पेलने खेर जो भी होता है इस बंदे की पेटी बनाते हैं इस भाई पे भी ग्रोजा वगरा पड़ी होती है त और हां भाई लोग तुम्हारा भाई अभी पोको का गिवावे कर रहा है कताई रिहो टीवे में और वहां पे डेली लाइफ स्ट्रीम होती है रात के 9 बज़े से अगर नेट ना से ना दे तो तो भाई को फॉलो करना मत बूलना है यार उसकी लिंक डिस्क्रिप्सियोन में होगी वो भी बिल्कुल टोप में होगी मेरे ख्याल से खेर उसके बाद इसकी पेटी बनाने के बाद हम आगे बढ़ते हैं और इसके बंदे मिलते हैं अब ये वाली टीम ये कीचड के किनारे नजाने क्या कर रही होती है ना नदी तो है नहीं ये कीचड किनारे बंदे रुके पड़े होते तुम्हारे भाई पर AWM है तो मैं चौड में रस करता हूँ और इसके बाद मैं एक के बाद एक दो हेट सोट पिलता हूँ दो बंदे नौक और एक बंदे की पेटी भी बन जाती है तो अब आगे कैसे न जाएं तो मेरे ख्याल से एक ही बंदा बचा पड़ा है जो कि भाई कताई जहरी नेट करता है मतलब देखो ये सस्ते पत्थर के पीछे मैं आगया हूँ कीचड के बगल में और बंदा नेट नूट करने लगता है मेरे पे और इस भाई का नेट भी मेरे तेरा कते सस्ता होता है अना क्यूंकि मेरे नेट भी देखो यार ये मेरे नेट किया न जाने कहां जाके फटेगा ये ख्यार वो पहला नेड़ गलत करता है लेकिन यार क्या पता वो अगला नेड़ मेरे मूँ पे फेक दे तो मैं इस पेड़ के पीछे आजाता हूँ भया लंबा चोड़ा पेड़ है तो कवर बढ़िया मिलेगा और भाई लोग तैयार हो जाओ क्योंकि जो होने वाला है ना ठीक है वो तुक्के में होगा लेकिन मज़ा आएगा बिलकुली अब यहां पे जो भी होता है भाई सब कुछ तुक्के में और गलती से होता है हेटसोट से लेकर नेड़ तक मतलब देखो मुझे लगी रहा था कि भाई नेड़ नहीं फटेगा हना गलती से फट गया तो मैं बनाने लगा था यह जो यह क्या है भाई यह बरफ के गोले से भाई यह जो पहड़ खड़ा उटता है ना भाई मैंने वो नेड़ इनका पीछा कवर ले लेके भाई कता ही रस कर दूँगा खैर नेड़ से बंदा फट जाता है जो की काफी बढ़िया है मतलब कभी कभी हो जाती है ऐसी चीज़े अच्छा टैप लगता है बिलकुली और देखो यह जो यह क्या है भाई यह बरफ के गोले यह इन से जो आखिर में गलत सीन होंगे ने यार मतलब आपको एक बहुत ही अलग तरीका अलग इस्तेमाल देखने को मिलेगा इनका ठीक है मतलब कवर से कवर लेके आगे रस करने में इस्तमाल आते हैं टाइम पास करने में इस्तमाल आते हैं टाइम फोडने में इस्तमाल लेकिन यार जो इस मैच में होगा वो कताई गलत और नसीला होगा तो देखो मैं फिर से बगई उठाता हूँ क्योंकि यार पट्रोल वगेरा खतम हो जाता है दूसरी गाड़ी लेते हैं और सामने गटका गटका में रस कर रहे हैं क्योंकि यार यहां पर बंदे होंगे बचे वे जोन काफी छोटा हो चुका है और पुरी स्कॉर्ड बेटी होती है यहां अब यहां उपर मुझे सिर्फ एक बंदा दिखता है मैं चौड में अंदर गुश जाता हूँ और जैसी अंदर गुशता हो ना भाया कता ही चार बंदों के फुट स्टैप आते हैं तो हमें घेर लिया गया है और पेली की कुशिस की जारी है तो इस स्कौर्ड के तीन बंदे तो मैं पेल चुका हूँ लेकिन एक बंदा अभी भी बाकी है और यार फुटिश टैप उसके भी आ चुके हैं हमें अब इन भाई को लग रहा होता है यार कि ये समूक में रिवाइफ पेल ले हैं इसलिए ये सुरक्षित हैं ठीक है लेकिन है हम भाई ढीट कता ही मैं चड़ता हूँ छत में भाई चट से काम नहीं चड़ता जो छत का चज़ता होता है न वहां पे खड़ा हो जातो मैं और अराम से पेटी बना देता हूँ तो यहां पे भी पूरे चार बंदे बचे पड़े होते चारो के चारो की पेटी बन गई है लूट कि मुझे कद्दू कोई जरूरत नहीं लेकिन यार वो जो आदत होती न जैसी एक बंदे की पेटी बनाई उसका देखना की भाई इसक यार जब भी बंदे असपास होते हैं तो आपको भी पता यार लेग लोग दबा के होता है तो आगे की तरफ बढ़ रहे हैं आगे गोलियां धैठ पैट चल लिए मैं गाड़ी सीधा ठोकता हूं अंदर गुश्ता हूं और तयार हो जाता हूं किल चोरी करने के लिए लेकि और देखो वो जो सस्ता घरे नागे कहीं पे भी फसो लेकिन उसमें मत फसना क्यूंकि वो हद से जादा गलत जगा है और इसी के साथ यहां पे भी चार बंदे बैठे होते हैं चारो के चारो की पेटी बना दी जाती है और वो बंदा बाहर जाके मेरे ख्याल से उसके आग लग जाती है तो वो बंदा बाहर जाके कते जाड़ी में लेड जाता है और मैं देखता हूं इसे सनाइपर से मारा जाए बगेर सकूप खोले वो होता है ना 9 सकूप क्यों ना इसे 9 सकूप मारा जाए और ज़यार लगती भी सिधा सर पर है और इस मैच के बाद जब मैं लोभी पहुँचता हूं न यार वहाँ पे लिखा आता है कि भाईया तुम बन गए हूँ वैपन मास्टर कता ही जहर मतलब मुझे खुद नहीं पता होता कि भाईय मैं सारी चीजे इस्तमाल कर चुका हूँ इस मैच में आप सही समझे मैं इतना आलसी था कि मैंने अभी तक वैपन मास्टर वाला मिसन भी नहीं किया था लेकिन कोई यार मिल गया तो सही है तो भाईय लोग यार अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं पेला है तो यार यही टाइम है यही मौका है पेल के रख दो लाइक के बटन को और अगर आपने भी वेपन मास्टर कर लिया है तो यार मुझे कमेंट में जरूर बताना और ये बताना कि आपने जानगे किया या गलती से हो गया क्योंकि यार जहां तक मैं देख रहा हूँ ना भाई मेरी जिंदगी में सारी चीज़े यार गलती से ही हो रही है ठीक है मैं देखता हूँ भाई या वेपन मास्टर मैं बोलता हूँ बढ़िया है यार मतलब गेम पले भी मिल गया वेपन मास्टर भी बन चुके है तो और क्या चाहिए जिंदगी में क्यार वो सब छड़ो यहां पर बस एक ही बंदा बाकी है जो कि यार आपको भी पता है मुझे भी पता है साप बन रखा है और देखो साप का चकर मौद से टकर मैं हर बार बोलता हूँ लेकिन यार इस बार वो अपने आप ही अपनी मौद दिलवाने वाला होता है देखो क् और हमारे भाई कताई ज़्यादा मेहनत कर रहे है यार ग्रोजा पठका रखिये है और देखो यार क्योंकि जो होगा ना बहुत ही गलत होगा और यार ये जो गलत सीन हुए ना भाई यार किसी के साथ ना हुजिन्दगी में मतलब इससे ज़्यादा गलत और नसीला क्या हो सकता है मतलब हमारे भाई बने होते हैं कताई सांप ठीक है वो बोलता है बंदा बोलता है कि यार आज तो भाई मैं जलती बोतल में आग फिकूँगा जला के रख दूँगा जाड़ी घास जंगल सब कुछ मैं ही जलाओंगा ठीक है भाई मोली उठाते हैं मैं सको खुल के सब कुछ देख रहा हूं यहां से ठीक है भाई मोली उ कि उस बरफ की चक्टान में लगती है और आग वही पहल जाती है भाई खुद को जला लेते हैं खुद को जला लेते हैं यह चीज में अपनी जिन्दगी में पहली बानी देखी मतलब यार कमाल है भाई या मतलब देखो ये चीज मुझे इतनी पसंद नहीं थी ये जो बरफ की चक्टान होती है लेकिन इस मैच के बाद यार मजा टैपी आगया तो हाँ भाइलो गयार अगर आपने अभी तक लाइक नहीं पेला है वीडियो को यार इस गलत सीन के लिए बनता है यार लाइक पेल क के रख दो लाइक की बटन को और अगर आप यहां पे नहीं हो तो यार सब इसक्राइब करो और वी ऐसा ही गलत सीन और सस्ती कमेंटरी के लिए